वैसे तो गेहूं की 50 से ज़्यादा वैरायटियां हैं और समय-समय पर नई-नई वैरायटियां भी रिलीज होती रहती हैं। हर वैरायटी का अपना एक फसल चक्र होता है और फसल चक्र मतलब उसकी अवधि होती है और उसका उत्पादन होता है। हमारे पीछे देख सकते हैं कि एक थोड़ा सा एरिया है, लेकिन 8 से 10 अलग-अलग वैरायटियों के गेहूं लगे हुए हैं। ये एक ट्रायल है और ये ट्रायल किया जा रहा है पद्मश्री से सम्मानित किसान रामशरण वर्मा जी के द्वारा। उनका ये मानना है कि जो हर वैरायटी की एक खासियत होती है, उसका एक तैयार होने का अलग पीरियड है, उसकी जो उत्पादन है वो अलग होता है और हर आ, में कुछ में आ, ये क्षमता होती है कि वो तेज़ आंधी और बारिश को भी झेल लेता है, जबकि कुछ गिर जाते हैं। तो ये ट्रायल के माध्यम से ये जानने की कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने हर जो अलग-अलग वैरायटी है उसका नाप तौल कर बीज डाला है और एक ही समय लगाया है और एक ही तरह का पानी देते हैं।
हम सर केला काट करके हम गेहूं लगाते हैं। इस समय हमारे पास सौ एकड़ गेहूं लगा है, तो सौ एकड़ गेहूं हमारे बड़े प्लाट में लगा है, वही वही वैरायटी हम यहाँ पर लगा रखे हैं। तो वहाँ पर चूँकि तरह तरह की ज़मीन है सौ एकड़ में, लेकिन हम एक जैसे थोड़ी सी एरिया में लगा रखे हैं। ये जैसे अब हमने बीस स्क्वायर या पच्चीस स्क्वायर फीट में हमने एक वैरायटी लगाई है, तो पच्चीस स्क्वायर फीट में हमने एक वैरायटी लगाई है। इसमें तौल करके हमने बीज डाला है और बराबर दूरी है और तौल करके बीज डाला है। जैसे हमने अजीत लगाया है, तीन सौ तीन है ये, तो इसमें हमको ये पता चलेगा कि कौन सी वैरायटी कितने दिन में तैयार होती है, कौन सी वैरायटी में कितनी कम बीमारी लगती है, कौन सी वैरायटी में कितनी बड़ी बाली आती है, कौन सी वैरायटी में कितनी बड़े हमारे गुच्छे आते हैं और कितने गुच्छे ऊपर निकलते हैं, ये भी पता चलेगा कि मालूम हुआ दस गुच्छे निकले ऊपर बालियाँ आई आठ में, किसी में दस निकले दस में बालियाँ आई, तो ये भी हमको पता चलेगा। इसके साथ साथ जो सबसे बढ़िया इसमें पता चलेगा कि हमारी पैदावार, चूँकि हमने पच्चीस स्क्वायर फीट में एक वैरायटी लगा रखी है और तौल करके हमने गेहूं के बराबर बीज डाला, एक दिन बुआई की, एक सेम खेत है, तो इसमें हमको ये भी पता चलेगा कौन सी वैरायटी कितनी पैदावार दे रही है और कितना बड़ा दाना है और कितने दिन में तैयार हो रही है। और ये भी पता चलेगा कौन सी वैरायटी गिर जाती है, क्योंकि गिरने से भी हमारी गेहूं के पैदावार बीस से पच्चीस परसेंट कम आती है। तो जो भी वैरायटी हम करते हैं वो वैरायटी अपने यहाँ रिसर्च करते हैं। जैसे आपने गेहूं की देखा होगा और गेहूं की हैं, आलू की हैं, केले की हैं, पाँच छः वैरायटी। हमारे तीन काम बड़े हैं। तीन काम इसीलिए बड़े हैं कि गेहूं, केला, टमाटर, गेहूं, आलू और केला और टमाटर, ये तो तीन काम बहुत बड़े हैं। उसमें टमाटर की भी खेती है, शिमला मिर्च भी कर रहे हैं, लेकिन गेहूं का जो हमारा ट्रायल है ये हमको चार से पाँच सीखे दिखाता। और हम जब तक अपनी आँख से नहीं देखते हैं, हम ट्रायल नहीं करते हैं, हम उसके पैदावार पर विश्वास नहीं। यही बात जो हमारे यहाँ किसान आते हैं, जैसे हमारी तीन सौ तीन वैरायटी लगी है, इसकी पैदावार पिछले साल छब्बीस कुंटल एकड़ की आई है, दाना मोटा है, ये ये वैरायटी गिरी नहीं ज़मीन पर। और इस, इसके साथ साथ हमने उन्नीस उनतीस सड़सठ लगाया था, ये वैरायटी हमारी गिर गई, इसकी पैदावार हमारी बीस से बाईस कुंटल आई, जबकि वैरायटी सेम थी, एक जैसे हमने इसकी भी पैदावार बहुत अच्छी आती है, लेकिन ये गिर गई। ये खेत में मार्च मार्च में जब कभी-कभी बारिश आती है, तूफान आता है, ओले गिरते, तो ये वैरायटी गिर गई, इसलिए पैदावार इस, इसकी वहाँ फिर कमाई, हमारे ट्रायल में भी कमाई गिर गई थी, यहाँ भी गिर गई। तो ये हमारा जो ट्रायल है, तो इससे हम सीखते हैं, इससे सीख करके फिर हम बड़े प्लाट पर लागू करते हैं। और जो हमारे किसान भाई आते हैं उनसे बताते हैं कि ये वैरायटी पर हमने हमारी इतनी पैदावार आई है, जैसे गेहूं के डी डब्ल्यू दो सौ बाईस है, ये भी वैरायटी अच्छी है, खाने में भी अच्छी है, इसकी पैदावार भी अच्छी है। ये है ये
तो कुल मिला के आप वैरायटी का एक ट्रायल करते हैं और ट्रायल करने के बाद में उसका जैसा रिजल्ट होता है वो खुद भी अपनाते हैं और किसानों को भी।
हाँ, किसानों को बताते हैं। हाँ जी, किसानों को बताते हैं। और ये इसलिए करते हैं, इससे हमारी उपज और टाइम और कितने दिन में कौन वैरायटी पक के तैयार हुए और कित, कौन सी वैरायटी में कितनी ज़्यादा हमके हमारी उर्वरक की ज़रूरत है, कितनी सिंचाई की ज़रूरत है, कितनी ए, इसमें हमको कितनी ऊंचाई आती है। हम पर यहाँ भी देखेंगे, क्योंकि ये एक साथ लगी हैं, जो वैरायटी ज़्यादा ऊंची होगी ये स्वाभाविक है उतनी जल्दी हवा में गिर जाएगी। तो ये सब सीख करके ये हमारा पूरा रिसर्च फार्म है। हम
ये तरीका कौन सा है, मतलब रासायनिक खाद है, प्राकृतिक है, ऑर्गेनिक है?
नहीं, हम जो है अब हमने आपसे बताया कि हम फसल चक्र के माध्यम से, विविधीकरण के माध्यम से, डाइवर्सिफिकेशन के माध्यम से, और हम हरी खाद, गोबर की खाद प्रयोग कर रहे हैं। हम प्रति वर्ष ये जो ये तरीका है, इसमें हमने कोई खाद नहीं दी है। हाँ, यदि यदि इसमें हमने ढांचा लगाया था, ढांचा काट करके गेहूं लगाया, यदि अगले साल यदि ढांचा काट करके हमारी गेहूं की उपज आ रही तो हम अगले साल कोई भी फर्टिलाइज़र खेत में देंगे ही नहीं। ये भी एक खाद का भी एक ट्रायल है, इसमें हमने कोई खाद नहीं दी।
और हम निरंतर खाद से हट रहे हैं। खाद पिछले जैसे हम 100 किलो खाद प्रयोग करते थे आज के पाँच साल पहले, तो इस समय हम 50 किलो खाद प्रयोग कर रहे हैं। हमने फसल चक्र अपनाया है, गोबर की खाद प्रयोग करते हैं और हरी खाद, जो हमने एक हरी खाद अभी आपको दिखाया कि हरी खाद हरी खाद भी खेती में हमारी मृदा को वो स्वास्थ्य स्वस्थ रखेगा और उत्पादन भी बढ़ाता है।
तो ये जब तैयार होगा तो इसके माध्यम से एक रिजल्ट आएगा और रिजल्ट से ये पता लग पाएगा कि कौन सी वैरायटी कितने समय में कितना उत्पादन दे गई। और ये जब ट्रायल का रिजल्ट ये दूसरे फार्मर बड़े पैमाने पे यूज़ करते हैं तो उसका फ़ायदा उनको ज़्यादा होगा, उत्पादन बढ़ेगा, उनकी आमदनी बढ़ेगी। ये फ़ायदा खुद भी ले रहे हैं और ये तकनीक ये गेहूं में ही नहीं बल्कि आलू में भी करते हैं, केले में भी करते हैं। इनका ये कहना है कि हर एक वैरायटी की कीमत अलग होती है, क्योंकि जैसी वैरायटी है वैसा उसका स्वाद है, वैसा उसकी उत्पादन है और वैसी ही उसकी कीमत मिलती है। तो इसी वजह से विविधीकरण की बात भी करते हैं और विविधीकरण भी एक ऐसा टॉपिक है कि एक किसान को पूरे साल में अलग-अलग तरह की क्रॉप लगानी चाहिए और अलग-अलग तरह की क्रॉप लगाने से फ़ायदा यही होता है कि किसान को किसी में कम मुनाफा तो किसी में ज़्यादा मुनाफा मिलता है, किसी में फसल लागत कम आती है तो किसी में ज़्यादा आती है। तो किसान कहीं ना कहीं से जो एक रिस्क फैक्टर होता है वो कम हो जाता है और वो फ़ायदे में रहता है। dharmendrasingh, Kisan Tak, बाराबंकी।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।